गुड मॉर्निंग क्लास सिक्स हम पढ़ रहे हैं सब्जेक्ट एमएससी और एमएससी में lesson number seven all human beings are equal सभी इंसान क्या हैं? इक्वल हैं, बराबर हैं। Long long ago there lived a king in the kingdom of Africa एक बार की बात है, बहुत पहले की, कि एक राजा रहता था कहाँ पर? अफ्रीका के राज्य में। He was a very arrogant and authoritarian man वो बहुत ही एरोगेंट था। एरोगेंट मतलब प्राउडी बहुत घमंडी था और सत्तावादी मतलब उसको लगता था कि ये पूरा जो राज्य है बिल्कुल मेरा है। One day while sitting in his palace surrounded by several people who had come to see him तो एक दिन क्या हुआ कि वो अपने महल में बैठा था और वहाँ पर बहुत सारे लोग थे जो कि उससे मिलने आए थे। वो अचानक से आया बड़ी ही शान से। ग्रैंडुअर मतलब शान, बहुत ही शान से आगे आया और उसने अनाउंस्ड किया मतलब ये घोषित किया कि वो क्या है, इस पूरे विश्व का मास्टर है मतलब कि पूरे विश्व का मालिक है और जितने भी यहाँ के लोग हैं वो सब क्या हैं, उसके सर्वेंट्स हैं, उसके नौकर हैं। All men are servants of each other said a wistful voice you are mistaken तो तभी एक वॉइस आवाज़ आई जब उसने ये सब, ये राजा ने इस तरह से घोषणा की बहुत ही शान से आकर। तो बड़ी ही उदास आवाज़ में एक बोला कोई निकल कर कि all men are servants of each other कि सारे आदमी एक दूसरे के नौकर हैं, कि सब आदमी एक दूसरे के सर्वेंट हैं, आप गलत हैं। तो उसने राजा को गलत बोलते हुए ये बात कही कि सब मैन एक दूसरे के सर्वेंट्स हैं। There was absolute silence after his comment तो जब ये कमेंट उसने किया मतलब ऐसा बोला तो वहाँ पर क्या हो गया सारे में? साइलेंस हो गई, क्योंकि उसके राजा के खिलाफ, राजा ने जो बात कही उसको किसी ने गलत बोल दिया था। तो वहाँ पर एकदम शांत वातावरण हो गया। On hearing this the king lost his temper और जब उसने ऐसा सुना तो उसे बहुत ज़्यादा गुस्सा आ गया राजा को और उसने कहा, उसने पूछा कि who said that ऐसा किसने कहा? Who dare suggest that I am a servant ऐसा किसने सजेस्ट किया? मतलब किसकी हिम्मत हुई ऐसा बोलने की कि मैं एक नौकर हूँ? I do said a voice in the crowd तो भीड़ में से एक आवाज़ निकल कर आई और वहाँ से कौन आया? एक बहुत ही बूढ़े मतलब बूढ़ा आदमी था वो, सफ़ेद बाल थे उसके और वो उसके हाथ में क्या थी? एक स्टाउट स्टिक मतलब बहुत ही मज़बूत छड़ी थी जिसके ऊपर वो झुका हुआ था मतलब बहुत ही ऐसा झुका हुआ, जैसे बूढ़े आदमी झुक जाते हैं ना, स्टिक पकड़ कर चलते हैं। तो उसने कहा, मैंने कहा है ये बात। Who are you asked the king तो राजा ने पूछा, तुम कौन हो? I have come from a nearby village तो उसने कहा कि मैं यहाँ पास के ही एक गाँव से आया हूँ। There is no water or even a well in a village और हमारे गाँव में पानी नहीं है और यहाँ तक कि पानी का कोई कुआँ भी नहीं है। I have come to request you that a well should be dug there तो मैं यहाँ आपसे रिक्वेस्ट करने आया हूँ कि वहाँ पर एक कुआँ खोदा जाना चाहिए। तो उस बूढ़े आदमी ने ये कहा। तो किंग चिल्लाया राजा उसकी बात सुनकर तो so you are a beggar तो तुम भिखारी हो? मतलब क्यों कहा उसने ऐसा? क्योंकि वो रिक्वेस्ट करने आया था कि हमारे गाँव में कुआँ खुदवा दो।
Marching down to where the man stood तो जहाँ वो आदमी खड़ा था उसकी तरफ़ उसने बढ़ते हुए ऐसा कहा, वो चिल्लाया कि तुम भिखारी हो। Yet you have the audacity to call me a servant तब भी तुमने ऐसी गुस्ताखी की, तुमने मुझे नौकर बुलाया। We all serve another हम सभी एक दूसरे को क्या करते हैं? सर्व करते हैं मतलब एक दूसरे की हम सेवा करते हैं। And I will prove it to you before the night fall और मैं आज रात ढलने से पहले पहले ये प्रूफ कर दूँगा मतलब ये साबित कर दूँगा। उस बूढ़े आदमी ने ये कहा, कुछ भी मतलब बिना डरते हुए उससे, राजा से वो बिल्कुल डर नहीं रहा था और वो ये सब बातें रख रहा था अपनी कि हम आपके सर्वेंट नहीं हैं, बल्कि सारे इंसान एक दूसरे के सर्वेंट्स हैं। और उसने कहा कि मैं ये साबित भी कर सकता हूँ। तो जो मोनार्च, वो किंग था, जो तानाशाह राजा था, उसने कहा, ठीक है, ऐसा करो। If you could do that अगर तुमने ऐसा कर दिया तो मैं ऑर्डर दूँगा कि तुम्हारे कुएँ में तीन कुएँ खुदवा जाएँ, तुम्हारे गाँव में तीन कुएँ खुदवाए जाएँ। बट if you fail अगर, लेकिन अगर तुम फेल हो गए मतलब अगर तुम शर्त हार गए तो तुम अपना सर खो दोगे। In your our village once we accept the challenge तो उस बूढ़े आदमी ने कहा कि हमारे गाँव में एक रीत है। मतलब ऐसा होता है कि अगर हम कोई चैलेंज एक्सेप्ट कर लेते हैं तो हम एक, हम दूसरे इंसान के क्या छूते हैं? पैर छूते हैं। तो I want to touch your feet please hold my stick तो उस बूढ़े आदमी ने कहा कि मैं, क्योंकि वो चैलेंज एक्सेप्ट कर लिया था, है ना? तो उसने कहा कि मैं आपके पैर छूना चाहता हूँ। राजा से उसने कहा उस बूढ़े आदमी ने तो आप मेरी ये स्टिक जो है मेरे हाथ में से पकड़ लो। The king took the stick तो राजा ने उसके हाथ से स्टिक ले ली और जो बूढ़ा आदमी था वो उसके मोनार्च मतलब किंग के पैर छूने के लिए नीचे झुका। Now you may give it back to me he said तो उस आदमी ने कहा, उस बूढ़े आदमी ने कि अब तुम मुझे वापस दे सकते हो, सीधे खड़े होते हुए। The king gave him back his stick और राजा ने उसकी स्टिक उसको वापस कर दी। The old man asked तो ओल्ड मैन ने पूछा उस बूढ़े आदमी ने do you want more proof from me क्या तुम मुझसे और सबूत चाहते हो? आज the king तो उसने कहा सबूत इन अ पजल वॉइस तो वो मतलब उसको समझ नहीं आया कि सबूत मतलब उसने सबूत दे भी दिया और वो समझ भी नहीं पाया। You held my stick तो बूढ़े आदमी ने उसको समझाया कि तुमने मेरी स्टिक पकड़ी जब मैंने तुमसे कहा और जब मैंने कहा कि वापस दो तो तुमने वापस दे दी। As I said all men are servants of one another जैसा कि मैंने कहा था कि हम सब आदमी एक दूसरे के ही नौकर हैं मतलब हम एक दूसरे की बातें मानते हैं। तो the king was amuse तो किंग ने उसकी बात सुनकर क्या हो गया? अम्यूज मतलब वो मतलब एक तरह से वो खुश हुआ, बल्कि उसके ऊपर वो चिढ़ा नहीं, वो खुश हो गया उसकी बुद्धिमानी देखकर। तो the king promise to get three wells और उसने जैसा कि प्रॉमिस किया था, उसके वो जो ओल्ड मैन था, उसके गाँव में तीन कुएँ उसने खुदवाए और उसके बाद जो किंग था, राजा था, उसने जो बूढ़ा, बूढ़े आदमी को अपने पर्सनल एडवाइज़र मतलब अपने सलाहकार के रूप में उसे रख लिया। तो इससे मॉरल क्या मिलता है कि all God's creation are equal तो जितने भी भगवान के बनाए हुए जितने भी इंसान हैं, और वो सब क्या है, सब बराबर है। हमें ये नहीं सोचना चाहिए कि हम मालिक हैं, दूसरा नौकर है या वही हमारी बात मानेगा, बल्कि हम सभी एक दूसरे की क्या करते हैं, हेल्प करते हैं। ठीक है क्लास सिक्स, तो ये आपका चैप्टर था। उसके बाद आप ये टिक द करेक्ट आंसर और आप ये ट्रू फॉल्स फिलअप इसकी एक्सरसाइज और क्वेश्चन आंसर करेंगे। ओके।